जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ रस याद करने की ट्रिक। एकदम आसान भाषा में आप लोगों को बताऊंगा कि रस किस प्रकार से याद करें। मैंने बहुत सरल सरल उदाहरण लिए हैं, हास्य रस और करुण रस की परिभाषा बताऊंगा। केवल एक ही रस याद करें और सभी याद हो जाएंगे। चलो शुरू करते हैं। जहाँ पर विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से पूर्णता को प्राप्त हास्य नामक स्थायी भाव से हास्य रस उत्पन्न होता है। इसमें हास्य रस उसे कहते हैं जिसमें हंसी आए या और किसी के वेशभूषा पर हंसी आए, उसे ही हास्य रस कहते हैं। अब देख लेते हैं जहाँ पर विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से पूर्णता को प्राप्त हास्य नामक स्थायी भाव से हास्य रस उत्पन्न होता है। मतलब ये तीन शब्द विभाव, अनुभाव, सभी में आप लोगों को विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव, मतलब ये तीन चीज़ें विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव, मतलब किसी भी कोई भी रस हो उसमें ये लिखना है। उसके बाद में भाव के संयोग से को मतलब संयोग से पूर्णता सभी में लिखना है को प्राप्त। अब जैसे यहाँ पर हास्य रस का स्थायी भाव हास है तो हास लिख दें, करुण रस का स्थायी भाव शोक है तो यहाँ पर शोक लिख दें। इस तरह से नामक स्थायी भाव से हास्य रस उत्पन्न होता है। ये हास्य लिखा, इस प्रकार लिख दें। सभी प्रकार मतलब कोई भी रस हो सभी में इसी ट्रिक का यूज करें, एक भी नंबर नहीं कटेगा। मैंने इसी पर इसी प्रकार से लिखा था, मेरे फुल ही मार्क आए थे हिंदी में, इसी प्रकार से लिखा था। फिर से देख लेते हैं, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव, मतलब ये तीन चीज़ें विभाव और अनुभाव तथा संचारी भाव। इस प्रकार से कोई भी मतलब रस हो इतना लिखेंगे। जहाँ पर विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से पूर्णता को प्राप्त। अब यहाँ पर जैसे हास्य रस का स्थायी भाव हास है तो हास लिख देंगे, और करुण रस का स्थायी भाव शोक है तो यहाँ पर शोक लिख देंगे नामक स्थायी भाव से। अब यहाँ करुण होता तो करुण रस उत्पन्न होता है। और इसका उदाहरण देख लेते हैं, इतना याद हो गया। उसके बाद में उदाहरण, नाना वाहन नाना वेहसा वेहसे शिव समाज निज देखा, ये इसका उदाहरण है। अच्छी तरीके से इतना ही याद कर लें, एक भी नंबर नहीं कटेगा। अब देख लेते हैं करुण रस उसी प्रकार से जिस प्रकार मैंने बताया है, इसमें भी देखो करुण रस में भी विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव, ये तीन हैं। विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से पूर्णता को प्राप्त। अब यहाँ पर वहाँ पर ये हास्य रस था, मतलब हास था स्थायी भाव, यहाँ पर शोक, शोक नामक स्थायी भाव से करुण रस उत्पन्न होता है। इस प्रकार से लिख दें, एक भी नंबर नहीं कटेगा। मैं इसी ट्रिक का यूज किया था।
अब इसका उदाहरण देख लें। हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देख सीता मृगनैनी। ये उदाहरण बहुत ही सरल है। और दूसरा और मैं बता दूं एक भी दूसरा और है, जैसे इस प्रकार से। हा वृद्धा के अतुल धन, हा वृद्धा के सहारे, हा प्राणों के परम प्रिय, हा एक मेरे दुलारे। ये मतलब उसमें विद्या में भी दिया है, जो मतलब यही सरल है, यही याद कर लें इसका। इस प्रकार से करुण रस की इस प्रकार से आप लोग इसके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, अच्छी तरीके से याद कर लेना। कोई भी रस हो, चाहे Class 10th में हो या ट्वेल्थ में हो या नाइन्थ या हाई स्कूल, किसी में भी हो या फर्स्ट ईयर में, सभी में ये ट्रिक काम कर जाएगी। जहाँ पर विभाव अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से पूर्णता को प्राप्त। अब यहाँ पर स्थायी भाव लिख देंगे, नाम नामक स्थायी भाव से हास्य रस उत्पन्न होता है, हास्य नामक स्थायी भाव से हास्य रस उत्पन्न होता है, इस प्रकार से लिख दें। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं।